साथियों ज्योतिश शास्त्र के अनुसार हर माह पर किसी ना किसी ग्रह का प्रभाव होता है, जिसका असर उस महीने में जन्म लेने वाले जातकों पर भी पढ़ता है, जिसके फल स्वरूप व्यक्ति में गुण एवं दोश उत्पन्न होते हैं. तो आईए हर माह में जन्म लेने वाले जातकों के स्वभाव, गुण, दोश अवं ग्रहों के प्रभाव के बारे में जानते हैं. जन्वरी में जन्मे लोग मेहनती होते हैं अवं सुव्य वस्थित जीवन जीना पसंद करते हैं, लेकिन इनमे धैर्य की कमी होती है, जिससे कई बार नुकसान भी जहलना पड़ता है। जन्वरी माह पर सूर्य और शनी का प्रभाव होता है। इन्हें सूर्य देव की पूजा करनी चाहिए। फरवरी में जन्मे लोग किसी भी काम को करने से पहले उसको करने के विशेश तरीके को खोजना ज्यादा पसंद करते हैं। ये आजाद खयालों के होते हैं जिसके कारण कारेक्षेत्र में अनुशासन पर प्रभाव पड़ता है। फरवरी माह पर शुक्र ग्रह का प्रभाव होता है। इन्हे भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। मार्च में जन्मे लोगों की धार्मिक कारियों में ज्यादा रुची होती है। लेकिन स्वभाव का अडियल पर इनके लिए कई बार मुसीबत का कारण बन जाता है। मार्च माह पर ब्रिस्पती ग्रह का प्रभाव होता है। इन्हे भगवान विश्णू की पूजा करनी चाहिए। अप्रेल में जन्मे लोग अपने कार्यक्षित्र में काफी सक्रिय होते हैं, लेकिन इनका चिड़-चिड़ा स्वभाव कई बार इन्हें मुश्किल में डाल देता है। अप्रेल माह पर मंगल ग्रह का प्रभाव होता है, इन्हें मा दुर्गा की पूजा करनी चाहिए। जुलाई माह में जन्मे लोग मन के साफ होते हैं, लेकिन इनका जिद्धी स्वभाव कई बार मुसीबत का कारण बनता है। से इन्हें बचना चाहिए। सितंबर माह पर बुध ग्रह का प्रभाव होता है, इन्हें भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए। अक्टूबर में जन्मे लोगों का मन शांत होता है और दिखने में आकरशक होते हैं, लेकिन सफलता के लिए इन्हें दूसरों पर निर्भर होने से बचना चाहिए। अक्टूबर माह पर चंद्रमा ग्रह का प्रभाव होता है, इन्हें भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। अक्टूबर माह पर चाहिए।